पाठ छ, संज्ञा, नाउन। निम्नलिखित चित्रों को ध्यान से देखिए तथा वाक्यों को पढ़िए। लोग कमल मंदिर देखने आते हैं। संसद भवन दिल्ली में है। बंदर केला खा रहा है। सैनिक पहरा दे रहा है। शेर दहाड़ रहा है। किसान खेतों में हरियाली देख रहा है। ऊपर लिखे वाक्यों में लोग, कमल मंदिर, संसद भवन, दिल्ली, बंदर, केला, सैनिक, शेर, किसान, हरियाली आदि शब्द व्यक्ति, नगर, वस्तु तथा भाव के नाम हैं। ये संज्ञा शब्द हैं। अतः हम कह सकते हैं कि किसी व्यक्ति, वस्तु, स्थान या भाव के नाम को संज्ञा कहते हैं। कमल मंदिर, संसद भवन, दिल्ली विशिष्ट स्थानों के नाम हैं। लोग, बंदर, केला, सैनिक, शेर, किसान विशेष वर्ग या जाति के सूचक हैं। हरियाली गुण का नाम है। इस प्रकार हम देखते हैं कि संज्ञाएँ तीन प्रकार की होती हैं। एक, व्यक्तिवाचक संज्ञा, प्रॉपर नाउन। दो, जातिवाचक संज्ञा, कॉमन नाउन। तीन, भाववाचक संज्ञा, एब्स्ट्रैक्ट नाउन। एक, व्यक्तिवाचक संज्ञा। निम्नलिखित चित्रों को देखिए तथा उनके नीचे लिखे वाक्यों को पढ़िए। नेहरू जी को बच्चों से बहुत प्यार था। श्रीमती वर्मा प्रतिदिन गीता पढ़ती है। गंगा हिमालय से निकलती है। इन वाक्यों में सभी मोटे काले पद विशिष्ट नाम हैं। किसी विशेष व्यक्ति, भवन, वस्तु या पदार्थ के नाम हैं। अतः हम कह सकते हैं कि किसी विशिष्ट वस्तु, विशिष्ट व्यक्ति या विशिष्ट स्थान के नाम को व्यक्तिवाचक संज्ञा कहते हैं। जैसे रमेश, सोहन, लक्ष्मी, यतीन, नेहा व्यक्तियों के नाम सूरसागर, महाभारत, रामायण, कामायनी, साकेत काव्य ग्रंथों के नाम चंडीगढ़, लुधियाना, जयपुर, मेरठ, सोनीपत स्थानों के नाम आदि। दो, जातिवाचक संज्ञा निम्नलिखित चित्रों को देखिए तथा उनके नीचे लिखे वाक्यों को पढ़िए। लड़का पढ़ रहा है, कबूतर दाना खा रहे हैं, ऊँट की सवारी करना सबको अच्छा लगता है, मुझे फल अच्छे लगते हैं। इन वाक्यों में सभी मोटे काले पद अपनी अपनी जाति के नाम हैं। ऐसे सभी जाति सूचक नाम जातिवाचक संज्ञा कहलाते हैं। अतः हम कह सकते हैं कि जिस शब्द से संपूर्ण जाति का बोध होता है, उसे जातिवाचक संज्ञा कहते हैं। जैसे पर्वत, पुस्तक, लड़की, स्त्री, पुरुष, राज्य, देश, नगर, नदी, चिड़िया, पक्षी, हिरन, हाथी आदि। जातिवाचक संज्ञा के दो भेद और माने जाते हैं। क, द्रव्यवाचक संज्ञा, मटेरियल नाउन, ख, समुदायवाचक संज्ञा, कलेक्टिव नाउन। क, द्रव्यवाचक संज्ञा। जिस संज्ञा शब्द से किसी द्रव्य, धातु या पदार्थ का बोध होता है, उसे द्रव्यवाचक संज्ञा कहते हैं। जैसे घी, तेल, दूध, जल, पीतल, तांबा, लोहा, सोना, चांदी, लकड़ी, कोयला, गेहूँ, चावल आदि। ख, समुदायवाचक संज्ञा। जिस संज्ञा से किसी समुदाय या समूह का बोध होता है, उसे समुदायवाचक संज्ञा कहते हैं। जैसे भीड़, सभा, कक्षा, सेना, दल, परिवार, झुंड, समिति, टोली आदि। कठपुतली का नाच देखने के लिए भीड़ जमा थी। सारा परिवार साथ खड़ा है। तीन, भाववाचक संज्ञा। निम्नलिखित वाक्यों को ध्यान से पढ़िए। वर्षा ऋतु में चारों तरफ़ हरियाली दिखाई देती है। बच्चे को सोया देख माँ की ममता उमड़ आई। ऊपर लिखित वाक्यों में हरियाली, ममता ऐसे शब्द हैं जो अमूर्त विशेषता, गुण, स्थिति या भाव का बोध करा रहे हैं। ऐसे शब्द भाववाचक संज्ञा कहलाते हैं। अतः हम कह सकते हैं कि किसी गुण, स्थिति, दशा, भाव या विशेषता के नाम का बोध कराने वाले शब्द को भाववाचक संज्ञा कहते हैं। जैसे मधुरता, सुंदरता, लंबाई, चौड़ाई, तीव्रता, अमीरी आदि। भाववाचक संज्ञाओं का निर्माण कुछ शब्द अपनी मूल प्रकृति से ही भाववाचक संज्ञा होते हैं, परंतु ऐसे शब्द भी हैं जिन्हें दूसरे प्रकार के शब्दों से बनाया जाता है, जैसे जातिवाचक संज्ञा से भाववाचक संज्ञा, जातिवाचक, भाववाचक, अतिथि, आतिथ्य, ईश्वर, ईश्वरत्व, नर, नरत्व, गुरु, गुरुत्व, पशु, पशुत्व, पिता, पितृत्व, ब्राह्मण, ब्राह्मणत्व, किशोर, कैशोर्य, इंसान, इंसानियत, कुमार, कौमार्य, नेता, नेतृत्व, देव, देवत्व, बूढ़ा, बुढ़ापा, बालक, बालकपन, ठाकुर, ठकुराई, तरुण, तरुणाई, शिशु, शिशुता, शैशव, पुरुष, पुरुषत्व, प्रभु, प्रभुता, दास, दासता, क्षत्रिय, क्षत्रियत्व, सज्जन, सज्जनता, बाप, बपौती, हिंदू, हिंदुत्व, मर्द, मर्दानगी, राष्ट्र, राष्ट्रीयता, संस्कृति, संस्कार, सदस्य, सदस्यता, वीर, वीरता, वीरत्व, जंगल, जंगलीपन, स्त्री, स्त्रीत्व, शिष्य, शिष्यता। सर्वनामों से सर्वनाम, भाववाचक संज्ञा, अपना, अपनत्व, अपनापन, आप, आपा, तेरा, तेरापन, मेरा, मेरापन, मम, ममता, ममत्व, निज, निजता, निजत्व। विशेषण से विशेषण, भाववाचक संज्ञा, अजर, अजरता, उचित, औचित्य, आस्तिक, आस्तिकता, अमर, अमरता, असह्य, असह्यता, अनिवार्य, अनिवार्यता, आवश्यक, आवश्यकता, उपयुक्त, उपयुक्तता, आलसी, आलस्य, अधिक, अधिकता, काला, कालिमा, कालापन, कमजोर, कमजोरी, कठोर, कठोरता, कातर, कातरता, कुपात्र, कुपात्रता, कुशाग्र, कुशाग्रता, कुटिल, कुटिलता, कुलीन, कुलीनता, खट्टा, खटास, खट्टापन, खारा, खारापन, गहरा, गहराई, गंभीर, गंभीरता, ग्राह्य, ग्राह्यता, गंवार, गंवारूपन, गंदा, गंदापन, गंदगी, गरीब, गरीबी, चतुर, चतुराई, चंचल, चंचलता, चपल, चपलता, चारु, चारुता, चौधरी, चौधराहट, चौड़ा, चौड़ाई, तप्त, ताप, तैराक, तैराकी, तैयार, तैयारी, दुर्लभ, दुर्लभता, दुष्ट, दुष्टता, सुलभ, सुलभता, दुर्बल, दुर्बलता, दुखद, दुख, धीर, धैर्य, धीरता, धवल, धवलता, नवीन, नवीनता, निंदित, निंदा, नीला, नीलिमा, नीरव, नीरवता, प्रयुक्त, प्रयोग, प्रचलित, प्रचलन।
फेनिल, फेन, ब्रह्मचारी, ब्रह्मचर्य, बुद्धिमान, बुद्धिमता, भिन्न, भिन्नता, मानसिक, मानसिकता, व्यथित, व्यथा। क्रियाओं से क्रियापद क्रियापद, भाववाचक संज्ञा, कसना, कसावट, काटना, कटाई, कमाना, कमाई, कटना, कटाव, खोजना, खोज, खींचना, खीज, गिनना, गिनती, गिड़गिड़ाना, गिड़गिड़ाहट, घबराना, घबराहट, गुर्राना, गुर्राहट, चुनना, चुनाव, चलना, चलन, चाल, चकराना, चक्कर, चिल्लाना, चिल्लाहट, छटपटाना, छटपटाहट, छींकना, छींक, जगाना, जागृति, जगमगाना, जगमगाहट, झपकना, झपकी, झुकना, झुकाव, टकराना, टकराव, टिकना, टिकाव, ठहरना, ठहराव, डरना, डर, डराना, डराव, ढलना, ढलान, तोड़ना, तुड़ाई, तोलना, तुलाई, थकना, थकावट, दिखाना, दिखावा, धधकना, धधक, फैलना, फैलाव, पढ़ना, पढ़ाई, पूजना, पूजा, बनना, बनावट, बोना, बुवाई, मिलना, मिलन, मिलाप, मुड़ना, मोड़, लूटना, लूट, लुभाना, लोभ, रोना, रुलाई, कहना, कहावत, भबकना, भबक, भूलना, भूल, सींचना, सिंचाई, हारना, हार, सीना, सिलाई, बदलना, बदलाव। अव्ययों से अविकारी शब्दों से अविकारी शब्द, भाववाचक संज्ञा, नीचे, निचाई, धिक, धिक्कार, निकट, निकटता, दूर, दूरी, समीप, समीपता, जल्द, जल्दबाजी, देर, देरी, शीघ्र, शीघ्रता, बहुल, बहुलता, मना, मनाही। हमने सीखा किसी व्यक्ति, प्राणी, वस्तु, स्थान या भाव के नाम को संज्ञा कहते हैं। संज्ञा के तीन भेद हैं, व्यक्तिवाचक, जातिवाचक और भाववाचक। जातिवाचक संज्ञा के दो उपभेद हैं, द्रव्यवाचक और समूहवाचक। बहुवचन में प्रयोग होने पर भाववाचक संज्ञा जातिवाचक संज्ञा बन जाती है। कई बार जातिवाचक संज्ञा का व्यक्तिवाचक संज्ञा के रूप में और व्यक्तिवाचक संज्ञा का जातिवाचक संज्ञा के रूप में प्रयोग होता है। कुछ शब्द मूल रूप में भाववाचक संज्ञा होते हैं और कुछ भाववाचक संज्ञाएँ दूसरे शब्दों में प्रत्यय लगाकर बनाई जाती हैं।
एक, लिंग, जेंडर। निम्नलिखित चित्रों को ध्यान से देखिए। क, लड़का पौधा लगा रहा है, बैल चारा खा रहा है, बादलों की गड़गड़ाहट सुनते ही मोर नाचने लगा। ख, लड़की फूल चुन रही है, गाय घास खा रही है, मोरनी के पंख नहीं होते। उपर्युक्त खंड क तथा ख के चित्रों के नीचे लिखे गए वाक्यों को पढ़िए। खंड क के वाक्यों में मोटे रंगीन संज्ञा शब्द पुरुष जाति का बोध करा रहे हैं तथा खंड ख के वाक्यों में प्रयुक्त मोटे रंगीन संज्ञा शब्द स्त्री जाति का बोध करा रहे हैं। अतः यह स्पष्ट है कि शब्द का रूप ही हमें यह बताता है कि शब्द स्त्री जाति का या पुरुष जाति का वाचक है। जिस चिन्ह से यह पता चले कि संज्ञा पुरुष जाति की है या स्त्री जाति की, उसे लिंग कहते हैं। लिंग के भेद। लिंग के दो भेद हैं। एक, पुल्लिंग मैस्कुलाइन जेंडर दो, स्त्रीलिंग फेमिनाइन जेंडर एक, पुल्लिंग। पुरुष जाति का बोध कराने वाले शब्द पुल्लिंग कहलाते हैं, जैसे राम, घोड़ा, पेड़, दरवाज़ा, आकाश, सूर्य आदि। दो, स्त्रीलिंग। स्त्री जाति का बोध कराने वाले शब्द स्त्रीलिंग कहलाते हैं, जैसे सीता, घोड़ी, धरती, रात्रि, उषा, संध्या आदि। लिंग व्यवस्था और लिंग निर्णय। हिंदी भाषा के शुद्ध ज्ञान के लिए लिंग का ज्ञान होना बहुत आवश्यक है। प्राणीवाचक संज्ञाओं का लिंग निर्णय उनकी प्राकृतिक रूप रचना के आधार पर हो जाता है, किंतु अप्राणीवाचक संज्ञाओं के लिंग निर्धारण के लिए भाषा का व्यावहारिक ज्ञान होना आवश्यक है। फिर भी लिंग की पहचान के लिए कुछ नियम बनाए गए हैं। लिंग निर्णय के कुछ नियम। एक, नित्य स्त्रीलिंग। कुछ शब्द सदैव स्त्रीलिंग में ही प्रयुक्त होते हैं, इन्हें नित्य स्त्रीलिंग कहते हैं, जैसे मछली, छिपकली, मक्खी, चील, तितली आदि। नित्य पुल्लिंग। कुछ शब्द सदैव पुल्लिंग में ही प्रयुक्त होते हैं, इन्हें नित्य पुल्लिंग कहते हैं, जैसे खटमल, बिच्छू, कान खजूरा, मगरमच्छ, उल्लू, भेड़िया, सारस, बाज आदि। तीन, उभयलिंगी। कुछ शब्द ऐसे होते हैं जो पुरुष और स्त्री दोनों के लिए प्रयुक्त होते हैं, जैसे मंत्री, राजदूत, डॉक्टर, राष्ट्रपति, प्रोफेसर आदि।
चार, पुल्लिंग की पहचान। देशों के नाम पुल्लिंग होते हैं। भारत, पाकिस्तान, चीन, जापान, अमेरिका, इटली आदि। सागरों के नाम प्राय पुल्लिंग होते हैं। हिंद महासागर, प्रशांत महासागर, अरब सागर आदि। पर्वतों के नाम प्राय पुल्लिंग होते हैं। आल्पस, हिमालय, सतपुड़ा, विंध्याचल, कैलाश, अरावली आदि। पेड़ों के नाम प्राय पुल्लिंग होते हैं, जैसे आम, अमरूद, केला, अखरोट, बरगद, नीम, शहतूत, संतरा, पीपल आदि। कुछ अपवाद हैं, जैसे इमली, नारंगी, इलायची। धातुओं के नाम पुल्लिंग होते हैं, सोना, तांबा, पीतल, लोहा आदि। अपवाद चांदी। तारों तथा ग्रहों के नाम पुल्लिंग होते हैं, सूर्य, चाँद, बुध, मंगल, शुक्र, शनि आदि। अपवाद पृथ्वी। दिनों के नाम पुल्लिंग होते हैं, सोमवार, मंगलवार, बुधवार, गुरुवार, शुक्रवार, शनिवार, रविवार आदि। महीनों के नाम पुल्लिंग होते हैं, आषाढ़, श्रावण, भाद्रपद, अश्विन, कार्तिक, मार्गशीर्ष, माघ, पौष, फागुन, चैत्र, वैशाख, ज्येष्ठ आदि। रत्नों के नाम हीरा, मोती, पन्ना, नीलम, मूँगा, पुखराज पुल्लिंग है, किंतु मणि अपवाद है। शरीर के अंग पैर, पेट, गला, मस्तक, अंगूठा, मस्तिष्क, हृदय, सिर, हाथ, दांत, ओठ, कंधा, वक्ष, बाल, कान, मुख, मुँह आदि। व्यवसाय सूचक शब्द पुल्लिंग होते हैं। उपन्यासकार, कहानीकार, नाटककार, कर्मचारी, अधिकारी, व्यापारी, उद्योगपति, दुकानदार, चपरासी, न्यायाधीश, वकील, चिकित्सक आदि। समुदायवाचक शब्द पुल्लिंग होते हैं। समाज, दल, संघ, गुच्छा, मंडल, सम्मेलन, परिवार, कुटुंब, वंश, कुल, झुंड आदि। भाववाचक संज्ञाएँ पुल्लिंग होती हैं। बहाव, दिखावा, पहनावा, मोटापा, बुढ़ापा, बचपन, सीधापन, कवित्व, महत्व, दिखावट, बनावट आदि। स्त्रीलिंग शब्दों की पहचान।
एक, लिपियों के नाम देवनागरी, रोमन, गुरुमुखी, शारदा, खरोष्ठी आदि। नदियों के नाम गंगा, यमुना, सरस्वती, कावेरी, सतलुज, रावी आदि। भाषाओं के नाम हिंदी, संस्कृत, अरबी, फारसी, अंग्रेज़ी, जर्मन, मराठी, गुजराती, तमिल, मलयालम आदि। तिथियों के नाम प्रथमा, द्वितीया, तृतीया, चतुर्थी, एकादशी, त्रयोदशी, अमावस्या, पूर्णिमा आदि। बेलों के नाम जूही, चमेली, मल्लिका, मधुमती आदि। पुल्लिंग शब्दों को स्त्रीलिंग में बदलने के कुछ नियम। आप प्रत्यय जोड़कर पुल्लिंग, स्त्रीलिंग, मूर्ख, मूर्खा, शिष्य, शिष्या, सदस्य, सदस्या, महोदय, महोदया, अनुज, अनुजा, छात्र, छात्रा, पतित, पतिता, बाल, बाला, भवदीय, भवदीया, पूज्य, पूज्या, आचार्य, आचार्या, शिव, शिवा, प्रिय, प्रिया, कांत, कांता, अध्यक्ष, अध्यक्षा। ई प्रत्यय जोड़कर चाचा, चाची, लड़का, लड़की, बकरा, बकरी, दादा, दादी, पहाड़, पहाड़ी, मामा, मामी, घोड़ा, घोड़ी, रस्सा, रस्सी, नाना, नानी, हिरण, हिरणी, बेटा, बेटी, पुत्र, पुत्री, साला, साली, ताऊ, ताई, दास, दासी। या प्रत्यय जोड़कर पुल्लिंग, स्त्रीलिंग, चिड़ा, चिड़िया, बेटा, बिटिया, बछड़ा, बछिया, बंदर, बंदरिया, चूहा, चूहिया, गुड्डा, गुड़िया, बूढ़ा, बुढ़िया, डिब्बा, डिबिया, खाट, खटिया, कुत्ता, कुतिया, लोटा, लुटिया। नी प्रत्यय जोड़कर पुल्लिंग, स्त्रीलिंग, चोर, चोरनी, मोर, मोरनी, सियार, सियारनी, मास्टर, मास्टरनी, सरदार, सरदारनी, ऊँट, ऊँटनी, हंस, हंसनी, सिंह, सिंहनी, जाट, जाटनी।
इन प्रत्यय जोड़कर पुल्लिंग, स्त्रीलिंग, धोबी, धोबिन, चमार, चमारिन, कुम्हार, कुम्हारिन, पापी, पापिन, लुहार, लुहारिन, सुनार, सुनारिन, कहार, कहारिन, नाती, नातिन, सांप, सांपिन, भंगी, भंगिन, नाग, नागिन, तेली, तेलिन, जुलाहा, जुलाहिन, मालिक, मालकिन, माली, मालिन। इन्हीं प्रत्यय जोड़कर पुल्लिंग, स्त्रीलिंग, स्वामी, स्वामिनी, एकाकी, एकाकिनी, अभिमानी, अभिमानिनी, वनवासी, वनवासिनी, तपस्वी, तपस्विनी, आज्ञाकारी, आज्ञाकारिणी, हाथी, हथिनी, हितकारी, हितकारिणी, यशस्वी, यशस्विनी। आइन प्रत्यय जोड़कर पंडित, पंडिताइन, दुबे, दुबाइन, बनिया, बनियाइन, चौधरी, चौधराइन, लाला, ललाइन, बाबू, बबुआइन, ओझा, ओझाइन, ठाकुर, ठकुराइन, गुरु, गुरुआइन। आनी प्रत्यय जोड़कर जेठ, जेठानी, सेठ, सेठानी, मुगल, मुगलानी, देवर, देवरानी, राजपूत, राजपूतानी, मेहतर, मेहतरानी, नौकर, नौकरानी, इंद्र, इंद्राणी, मिसर, मिसरानी। अक को इका प्रत्यय में बदलकर धावक, धाविका, गायक, गायिका, बालक, बालिका, पाठक, पाठिका, पुस्तक, पुस्तिका, सेवक, सेविका, नायक, नायिका, लेखक, लेखिका, अध्यापक, अध्यापिका। मान को मति में बदलकर श्रीमान, श्रीमती, कीर्तिमान, कीर्तिमती, बुद्धिमान, बुद्धिमती, आयुष्मान, आयुष्मती, शक्तिमान, शक्तिमती। वान को वती में बदलकर पुत्रवान, पुत्रवती, गुणवान, गुणवती, भाग्यवान, भाग्यवती, धनवान, धनवती, ज्ञानवान, ज्ञानवती, रूपवान, रूपवती, भगवान, भगवती, सत्यवान, सत्यवती, बलवान, बलवती। ता को त्रि में बदलकर विधाता, विधात्री, दाता, दात्री, नेता, नेत्री, कर्ता, कर्त्री, प्रबंधकर्ता, प्रबंधकर्त्री, अभिनेता, अभिनेत्री।
कुछ विशेष शब्द जिनका स्त्रीलिंग में स्वरूप बदल जाता है, पुल्लिंग, स्त्रीलिंग, वर, वधु, विद्वान, विदुषी, वीर, वीरांगना, सम्राट, सम्राज्ञी, बिलाव, बिल्ली, नर, मादा, ससुर, सास, फूफा, बुआ, भाई, भाभी, युवक, युवती, विधुर, विधवा, कवि, कवयित्री, पिता, माता, वीर, वीरांगना, मर्द, औरत। हमने सीखा, स्त्री व पुरुष जाति का बोध कराने वाले शब्द के रूप को लिंग कहते हैं। हिंदी में दो प्रकार के लिंग होते हैं, स्त्रीलिंग व पुल्लिंग। कुछ शब्द नित्य स्त्रीलिंग व कुछ नित्य पुल्लिंग होते हैं। पुल्लिंग शब्दों में स्त्रीवाची प्रत्यय लगाकर उनके स्त्रीलिंग रूप बनाए जा सकते हैं। दो, वचन, नंबर। क, लड़का खेल रहा है। पुस्तक मेज पर रखी है। लड़की नृत्य कर रही है। ख, लड़के खेल रहे हैं। पुस्तकें मेज पर रखी है। लड़कियाँ नृत्य कर रही हैं। चित्र देखिए तथा वाक्यों को ध्यानपूर्वक पढ़िए। आपने ध्यान दिया होगा कि खंड क के सभी वाक्यों में कर्ता शब्द एक का बोध करा रहे हैं, जबकि खंड ख के सभी वाक्यों में कर्ता शब्द अनेक अर्थात एक से अधिक का बोध करा रहा है। संज्ञा शब्द के जिस रूप से एक या एक से अधिक का बोध होता है, उसे वचन कहते हैं। वचन के भेद। वचन दो प्रकार के होते हैं। एक एक वचन, सिंगुलर नंबर। दो, बहुवचन, प्लूरल नंबर। एक एक वचन शब्द के जिस रूप से एक ही प्राणी या वस्तु का बोध होता है, वह एक वचन कहलाता है। जैसे कुर्सी, लड़का, कहानी, कॉपी, लता, माला आदि। दो, बहुवचन शब्द के जिस रूप से एक से अधिक प्राणियों या वस्तुओं का बोध होता है, वह बहुवचन कहलाता है। जैसे कुर्सियाँ, लड़के, कहानियाँ, कॉपियाँ, लताएँ, मालाएँ आदि। वचन की पहचान। वचन की पहचान दो प्रकार से होती है। एक, संज्ञा या सर्वनाम और विशेषण शब्दों के रूप द्वारा व दो, क्रिया के रूप द्वारा। एक, संज्ञा या सर्वनाम शब्दों के रूप द्वारा। जब संज्ञा या सर्वनाम शब्द एक का बोध कराए तो एक वचन, और जब संज्ञा या सर्वनाम शब्द एक से अधिक का बोध कराए तो बहुवचन। जैसे, हम चंडीगढ़ जा रहे हैं, वे घर से निकल रहे हैं।
दो, क्रिया के रूप द्वारा कुछ संज्ञा शब्दों का रूप एक वचन तथा बहुवचन दोनों में एक सा रहता है। ऐसे शब्दों का वचन जानने के लिए हमें वाक्यों की क्रियाओं का सहारा लेना पड़ता है। जैसे, फूल खिल रहे हैं, मजदूर काम कर रहे हैं। वचन संबंधी कुछ ध्यान देने योग्य बातें। एक, आदर या सम्मान प्रकट करने के लिए एक वचन के स्थान पर बहुवचन का प्रयोग किया जाता है। जैसे, पिताजी खाना खा रहे हैं। राणा प्रताप अत्यंत वीर थे। अधिकारी, संस्था के प्रतिनिधि, सरकार के प्रतिनिधि आदि मैं के स्थान पर हम का प्रयोग करते हैं। जैसे, नेताजी जनता से हम आपके लिए सभी साधन जुटाएँगे। दो, कुछ संज्ञा शब्द ऐसे होते हैं जो पूरे समुदाय का प्रतिनिधित्व करते हैं, इसलिए इनका प्रयोग एक वचन में ही होता है। जैसे, भीड़ चुपचाप नहीं बैठी, पुलिस आगे बढ़ती गई। तीन, कभी-कभी बहुवचन बनाने के लिए जन, गण, वर्ग, वृंद या लोग आदि शब्द भी जोड़े जाते हैं। जैसे गुरुजन, छात्रगण, कृषक वर्ग, शिशु वृंद, डॉक्टर लोग आदि। चार, कुछ शब्द सदैव बहुवचन में प्रयोग होते हैं, जैसे आँसू, दर्शन, हस्ताक्षर, होश, समाचार, लोग, प्राण, बाल, भाग्य आदि। पांच, कुछ शब्द सदैव एक वचन में ही प्रयोग होते हैं, जैसे वर्षा, सत्य, व्यथा, पानी, घी, चांदी, चाय आदि। छह, जिन शब्दों के अंत में जाति, सेना या दल शब्द प्रयोग होते हैं, उनका प्रयोग एक वचन में ही किया जाता है, जैसे टिड्डी दल ने नाक में दम कर दिया है। सात, कुछ संबंध सूचक संज्ञाएँ दोनों वचनों में समान रहती है, जैसे नाना, दादा, चाचा, बाबा, पापा आदि। वचन परिवर्तन के कुछ नियम। अकारांत स्त्रीलिंग शब्दों के अंत में अ के स्थान पर ए करने से एक वचन, बहुवचन, गाय, गायें, रात, रातें, खाट, खाटें, मांग, मांगे, भैंस, भैंसें, कलम, कलमे, बाह, बाहें, टांग, टांगे, चाल, चालें, झील, झीलें, पुस्तक, पुस्तकें, बात, बातें। आकारांत स्त्रीलिंग शब्दों के अंत में आ के बाद ए जोड़ने से कथा, कथाएँ, कला, कलाएँ, छात्रा, छात्राएँ, विषकन्या, विषकन्याएँ, गाथा, गाथाएँ, कविता, कविताएँ, घटना, घटनाएँ, गौशाला, गौशालाएँ, माला, मालाएँ, विद्या, विद्याएँ, बाला, बालाएँ, पाठशाला, पाठशालाएँ। आकारांत पुल्लिंग शब्दों के अंत में आ के स्थान पर ए करने से खोटा, खोटे, बेटा, बेटे, तोता, तोते, पंखा, पंखे, मोटा, मोटे, केला, केले, भेड़िया, भेड़िए, लड़का, लड़के, लोटा, लोटे, संतरा, संतरे, बकरा, बकरे, किस्सा, किस्से। ध्यान दे, तत्सम अकारांत शब्द जैसे पिता, कर्ता आदि और चाचा, काका, दादा, बाबा आदि शब्द इसके अपवाद हैं। इकारांत स्त्रीलिंग शब्दों के अंत में या लगाने से निधि, निधियां, लिपि, लिपियां, राशि, राशियां, पंक्ति, पंक्तियां, विधि, विधियां, रीति, रीतियां, जाति, जातियां, समिति, समितियां, गति, गतियां, तिथि, तिथियां, शक्ति, शक्तियां, नीति, नीतियां। इकारांत स्त्रीलिंग शब्दों के अंत में या लगाने से इसमें ई को ई कर दिया जाता है। एक वचन, बहुवचन। बिजली, बिजलियां, खिड़की, खिड़कियां, गाड़ी, गाड़ियां, लड़की, लड़कियां, मछली, मछलियां, धोती, धोतियां, रोटी, रोटियां, देवी, देवियां, पगड़ी, पगड़ियां, साड़ी, साड़ियां, थाली, थालियां, नदी, नदियां। उकारांत और उकारांत स्त्रीलिंग शब्दों के अंत में ए लगाने से इसमें उ को उ कर दिया जाता है। धेनु, धेनुएं, बहू, बहुएं, लू, लुए, ऋतु, ऋतुएं, वस्तु, वस्तुएं, वधु, वधुएं।
कुछ आकारांत स्त्रीलिंग शब्दों के अंत में अनुनासिक लगाने से चिड़िया, चिड़िया, कुटिया, कुटिया, गुड़िया, गुड़िया, खटिया, खटिया, पुड़िया, पुड़िया, लुटिया, लुटिया। कुछ शब्दों में एक वचन से बहुवचन बनाने में कोई परिवर्तन नहीं होता। एक वचन, बहुवचन। घर घर, कलम कलम, बाबू बाबू, गुरु गुरु, गिरी गिरी, छाया छाया, जल जल, कवि कवि, हिंदू हिंदू। कुछ शब्दों के अंत में विशेष शब्द जोड़कर एक वचन को बहुवचन में परिवर्तित किया जाता है। एक वचन, बहुवचन। बालक बालक गण, छात्र छात्र वृंद, पाठक पाठक वृंद, अध्यापक अध्यापक गण, प्रजा, प्रजाजन, मजदूर मजदूर लोग, पक्षी पक्षी वृंद, विद्वान, विद्वत जन, सिख सिख लोग। परसर्ग सहित अकारांत तथा आकारांत पुल्लिंग और इकारांत स्त्रीलिंग शब्दों के अंत में ओ जोड़ने से एक वचन, बहुवचन। बहन, बहनों ने, बरस, बरसों से, साल, सालों से, मील, मीलों से, महीना, महीनों से, सैकड़ा, सैकड़ों में, राजा, राजाओं ने, देवता, देवताओं ने, सदी, सदियों तक, घड़ी, घड़ियों से, खाड़ी, खाड़ियों में, हाथी, हाथियों से। परसर्ग सहित संज्ञाओं में अ तथा आ के स्थान पर ओ करने से एक वचन, बहुवचन, नौकर, नौकरों ने, चाकर, चाकरों ने, गरीब, गरीबों ने, अमीर, अमीरों ने, लता, लताओं पर, माता, माताओं ने, पिता, पिताओं ने, माला, मालाओं में, ब्राह्मण, ब्राह्मणों ने। संबोधन के लिए प्रयोग किए गए शब्दों के अंत में यो अथवा ओ लगाया जाता है। हे मित्र, हे मित्रों, हे साधु, हे साधुओं, हे सिपाही, हे सिपाहियों, हे भाई, हे भाइयों, हे ऋषि, हे ऋषियों, हे लड़की, हे लड़कियों, हे मुनि, हे मुनियों, हे बाबू, हे बाबुओं, हे सज्जन, हे सज्जनों।
हमने सीखा, शब्द के जिस रूप से उसके एक या अनेक होने का बोध हो, उसे वचन कहते हैं। वचन के दो भेद हैं, एक वचन तथा बहुवचन। वचन की पहचान संज्ञा, सर्वनाम और क्रिया पदों से होती है। आदर प्रकट करने के लिए एक वचन के स्थान पर बहुवचन का प्रयोग होता है। वचन परिवर्तन के नियमों द्वारा एक वचन से बहुवचन बनाए जाते हैं। तीन, कारक, केस। कारक शब्द का अर्थ है क्रिया को करने वाला। वाक्य में संज्ञा या सर्वनाम पदों का क्रिया से जो संबंध होता है, उसे कारक कहते हैं। संज्ञा अथवा सर्वनाम के जिस रूप से उसका संबंध क्रिया के साथ जाना जाता है, उसको कारक कहते हैं। निम्नलिखित वाक्यों को ध्यान पूर्वक पढ़िए। कमला ने खाना बनाया, हिमालय से गंगा निकलती है। मोहन पुस्तक पढ़ता है, राम का भाई मेरा मित्र है। मैं चाकू से फल काटता हूँ, बच्चे घर में बैठे हैं। माताजी बच्चों के लिए उपहार लाई, पिताजी छत पर टहल रहे हैं। मोटे रंगीन पदों में जिन चिन्हों का प्रयोग किया गया है, उन्हें कारकीय चिन्ह कहते हैं। ये संज्ञा या सर्वनाम शब्दों का क्रिया के साथ संबंध प्रकट करते हैं। इन्हें विभक्ति चिन्ह या परसर्ग भी कहते हैं। कारक के प्रकार काइंड्स ऑफ़ केस कारक के निम्नलिखित आठ भेद होते हैं। कारक, केस, विभक्ति चिन्ह। कर्ता कारक नॉमिनेटिव केस ने, कर्म कारक ऑब्जेक्टिव केस को, करण कारक इंस्ट्रूमेंटल केस से के द्वारा साधन, संप्रदान कारक डेटिव केस को के लिए, अपादान कारक एब्लेटिव केस से पृथकता, संबंध कारक जेनिटिव केस का, के, की, रा, रे, री। अधिकरण कारक लोकेटिव केस में, पर, संबोधन कारक वोकेटिव केस हे, ओ, अरे। आइए अब प्रत्येक कारक के विषय में विस्तार से विचार करें। एक, कर्ता कारक। वाक्य में क्रिया या काम करने वाले को कर्ता कारक कहते हैं। कर्ता पद प्राय संज्ञा या सर्वनाम होता है। बालक नहाता है, माँ ने दूध दिया।
कर्ता कारक का प्रयोग दो प्रकार से होता है, परसर्ग रहित और परसर्ग सहित। बालक परसर्ग रहित माने परसर्ग सहित। वाक्य में मुख्य क्रिया के साथ कौन प्रश्न करने पर उत्तर मिलने वाला पद कर्ता कारक होता है। जैसे मोहन पढ़ता है, कौन पढ़ता है? जब प्रश्न किया जाए तो उत्तर मिलता है मोहन। अतः इस वाक्य में मोहन पद कर्ता है। कभी-कभी कर्ता कारक के साथ ने के अलावा को, के द्वारा, से परसर्ग का भी प्रयोग होता है। जैसे रमेश को स्कूल जाना है, मोहन से खाया नहीं जाता, शरारती बच्चों के द्वारा यह काम किया गया है। दो, कर्म कारक। शब्द के जिस रूप पर क्रिया का फल पड़ता है उसे कर्म कारक कहते हैं। इसकी विभक्ति को है। मनोहर ने चित्र देखा, मेघा ने तोते को मिर्च दी। कर्म कारक का प्रयोग भी दो प्रकार से होता है। यहाँ प्रथम वाक्य में चित्र कर्म कारक परसर्ग रहित है तथा दूसरे वाक्य में तोते को परसर्ग सहित है। वाक्य में विभक्ति रहित कर्म को पहचानने के लिए मुख्य क्रिया के साथ क्या लगाकर प्रश्न करते हैं। जैसे सीता कहानी लिखती है, क्या लिखती है? उत्तर है कहानी। यहाँ कहानी कर्म है। तीन, करण कारक। संज्ञा या सर्वनाम के जिस रूप से क्रिया करने के साधन का बोध हो वहाँ करण कारक होता है। से और के द्वारा इसके विभक्ति चिन्ह हैं। जैसे माँ चाकू से फल काटती है, वह बस द्वारा घर जाता है। चार, संप्रदान कारक। जिसके लिए कुछ किया जाए या जिसे कुछ दिया जाए, ऐसा बोध कराने वाले संज्ञा या सर्वनाम रूपों को संप्रदान कारक कहते हैं। इसके कारक चिन्ह को और के लिए हैं। जैसे भिखारियों को भोजन दो, रोगी के लिए दवाई ले आओ। पांच, अपादान कारक। संज्ञा या सर्वनाम के जिस रूप से अलग होने का भाव प्रकट हो उसे अपादान कारक कहते हैं। इसका कारक चिन्ह से है। जैसे पेड़ से फल गिरते हैं, हम स्टेशन से आते हैं। छह, संबंध कारक। शब्दों के जिस रूप से किसी व्यक्ति या पदार्थ का दूसरे व्यक्ति या पदार्थ से संबंध ज्ञात होता है उसे संबंध कारक कहते हैं। इसके कारक चिन्ह का, के, की और रा, रे, री हैं। जैसे मोहन का भाई आया है, नेहा मेरी सहेली है।
सात, अधिकरण कारक। अधिकरण का अर्थ है आधार। शब्द के जिस रूप से क्रिया के आधार का बोध हो, उसे अधिकरण कारक कहते हैं। इसके परसर्ग हैं में, पर, जैसे इस विद्यालय में चार हज़ार छात्र पढ़ते हैं, उस मेज पर अनेक वस्तुएँ रखी हैं। आठ, संबोधन कारक। संज्ञा के जिस रूप से किसी को संबोधित किया जाए, उसे संबोधन कारक कहते हैं। हे, अरे, इसके कारक चिन्ह हैं। हे ईश्वर, हम पर दया करो। अरे लड़के, पशुओं को मत सताओ। कर्म कारक और संप्रदान कारक में अंतर। दोनों कारकों में को परसर्ग का प्रयोग होता है। संप्रदान कारक में देने का भाव प्रमुख होता है, जबकि कर्म कारक में क्रिया के प्रभाव का भाव होता है। जैसे, दादाजी ने गरीबों को भोजन दिया, संप्रदान कारक देने का भाव। राम ने रावण को मारा, कर्म कारक क्रिया का प्रभाव। करण कारक और अपादान कारक में अंतर। दोनों कारकों में से परसर्ग का प्रयोग किया जाता है, जहां साधन के अर्थ में से का प्रयोग हो, वहां करण कारक होता है, तथा जहां पृथक या अलग होने का भाव हो, वहां अपादान कारक होता है। जैसे, मैं कलम से लिखता हूँ, करण कारक साधन अर्थ में, पेड़ से पत्ते झड़ते हैं, अपादान कारक पृथक होने का भाव। अपादान कारक का प्रयोग निम्नलिखित स्थितियों में भी होता है, जहां से कोई आरंभ किया जाए, जैसे कल से एक दिवसीय मैच आरंभ होगा, जिससे डर लगने का भाव प्रकट हो, जैसे राम शेर से डर गया, जिससे तुलना प्रकट की जाए, जैसे अमेरिका भारत से बड़ा है, जिससे विद्या प्राप्त की जाए, जैसे छात्र अध्यापक से पढ़ते हैं, जिससे लज्जा का भाव प्रकट हो, जैसे बहू ससुर से लजाती है। अधिकरण कारक, जहां समय का बोध हो, वहां को परसर्ग होने पर भी अधिकरण कारक होता है, जैसे मैं शाम को आऊंगा। हमने सीखा, वाक्य में शब्दों का क्रिया व अन्य पदों से जो संबंध होता है, उसे कारक कहते हैं। कारकों को दर्शाने वाले चिन्हों को कारक चिन्ह या परसर्ग कहते हैं। कारक आठ प्रकार के होते हैं: कर्ता, कर्म, करण, संप्रदान, अपादान, संबंध, अधिकरण और संबोधन। को परसर्ग का प्रयोग कर्म और संप्रदान दोनों कारकों में होता है। कर्ता कारक में ने परसर्ग का प्रयोग केवल भूतकाल की सकर्मक क्रिया में होता है। से चिन्ह करण कारक में क्रिया के साधन का बोध कराने और अपादान कारक में अलगाव, लजाना, तुलना आदि में दर्शाता है।